मैं कोई ऐ दिल मुश्किल वाला रणबीर कपूर नहीं हूँ जो हाथों में मेहंदी लगा के चन्ना मेरा चन्ना मेरा करता रहूंगा।
तो मैं भी ना कोई बरेली की बर्फी वाला राजकुमार राव नहीं हूँ जो टैलेंट दिखा के बाद में कृति आयुष्मान को।
तू तैयार है?
हाँ फसड़खोर, मैं तैयार हूँ। मैं
नमस्कार दोस्तों, Box Office पे इस वक्त तीन बड़ी फिल्में चल रही है, जिसमें तो दोस्तों हमारी पहली फिल्म है Deadpool & Wolverine, जिसका आज है Box Office पे दूसरा दिन। हमारी दूसरी फिल्म है Sarfira फिल्म, जिसको Box Office पर लगे हुए को आज हो चुके हैं पंद्रह दिन। हमारी दोस्तों तीसरी फिल्म है बैड न्यूज़, और दोस्तों बैड न्यूज़ को Box Office पर लगे हुए को नौवां दिन हो चुका है। आज हम आपको बताएंगे कि ये तीनों फिल्में Box Office पे कितना बड़ा कलेक्शन कर रही है और दोस्तों मूवी का बज़ और क्रेज कैसा बना हुआ है। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Av Box office. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले akshy Kumar की फिल्म Sarfira की, तो दोस्तों कहना पड़ेगा कि फिल्म वाकई में शानदार थी। पर दोस्तों कहते हैं ना कि जो व्यक्ति बार बार दिखता है वो बाजार के अंदर दोस्तों कम बिकता है। ऐसा ही कुछ हमको akshy Kumar सर के साथ में देखने के लिए मिल रहा है। ऊपर तो दोस्तों इनके हेटर्स जो कि इनका पीछा नहीं छोड़ रहे हैं। पर दोस्तों आपको बता दें कि Sarfira फिल्म वाकई में शानदार फिल्म है। इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है खुद सूर्या सर ने और फिल्म को डायरेक्ट करा है सुधा मैम ने। अब आपको बता दें इस फिल्म की सबसे बड़ी बात कि मूवी का बजट है अस्सी करोड़ रुपए और फिल्म के अंदर आपको akshy Kumar, राधिका मदन और परेश रावल जैसे और भी कई सारे दिग्गज कलाकार काम करते हुए नजर आते हैं। चलिए दोस्तों टाइम वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं फिल्म के कलेक्शन की तरफ। दोस्तों फिल्म Sarfira ने अपने पहले दिन कमाए थे दो करोड़ पचास लाख रुपए, पर दोस्तों इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन तीन करोड़ उनसाठ लाख रुपए का कारोबार कर लिया था। अब अगर बढ़े इस फिल्म के पहले हफ्ते के कलेक्शन की तरफ, तो दोस्तों मूवी ने अपने पहले हफ्ते में अट्ठारह करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का कम कलेक्शन करके सभी का दिल तोड़ के रख दिया, क्योंकि दोस्तों सभी को लग रहा था कि akshy Kumar की फिल्में तो अपने पहले हफ्ते में तीस करोड़ का आंकड़ा तो पार कर ही लेगी। पर दोस्तों अभी पिछले समय से akshy Kumar की काफी सारी फिल्में कम कलेक्शन कर रही है। अब दोस्तों आज का दिन है मूवी का पंद्रहवां दिन और दोस्तों आज है सैटरडे, उसके बावजूद भी फिल्म अपना चालीस लाख का ही प्रिडिक्शन बता रही है, जिसे चलते इस फिल्म का पंद्रह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन चौबीस करोड़ नब्बे लाख रुपए देखने के लिए मिल रहा है। और दोस्तों मूवी एक काफी बड़ी फ्लॉप साबित तो हो चुकी है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बढ़े हमारी अगली फिल्म यानी कि Deadpool & Wolverine की तरफ, तो आप सभी को पता है कि मूवी का बज़, क्रेज, ऑक्यूपेंसी कितनी बेहतरीन और शानदार देखने के लिए मिल रही है। ऑडियंस इस मूवी की तारीफ करते हुए नहीं थक रही। अगर आपने फिल्म का पब्लिक रिव्यू नहीं देखा तो आप जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों हर एक व्यक्ति इस फिल्म को देखने के बाद में Deadpool का दीवाना हो चुका है। और दोस्तों वल्वरिन की जो बॉडी है फिल्म के अंदर, भाई साहब दिमाग खराब करके धर देगी। उसके अलावा मूवी की स्टोरी अच्छी है, बकचोदी काफ़ी ज़्यादा शानदार है और शानदार बकचोदी के साथ साथ में मूवी के अंदर इतने सारे कैमियोज आप सभी को खुश करके धर देंगे। दोस्तों फिल्म का फर्स्ट हाफ और सेकेंड हाफ कब स्टार्ट होकर कब निकल जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। एक दमदार विलन जो कि आपको फिल्म में देखने के लिए मिलता है और उसके साथ में बैक स्टोरी भी चलती है जिसके अंदर आपको Deadpool भी अकेला है और अंदर से अपने आप को काफ़ी कमज़ोर महसूस करता है, ये भी पता चलेगा। कुल मिला के कहूँ कि 200 मिलियन डॉलर के बजट में बनने वाली फिल्म Deadpool ने अपने पहले दो दिनों में ही 103 मिलियन डॉलर का कारोबार कर लिया और दोस्तों 8000 करोड़ रुपए की कमाई करके फिल्म बन चुकी है एक काफ़ी बड़ी हिट। क्योंकि अगर ये फिल्म दो दिनों में अपने बजट का आधा रिकवर कर सकती है तो सोचिए मूवी का बज़ कितना बेहतरीन बना होगा। चलिए दोस्तों बढ़ते फिल्म के कलेक्शन की तरफ। मूवी ने अपने पहले दिन इंडिया से 21 करोड़ 50 लाख रुपए का कारोबार करा, जहां पर इस फिल्म ने इंग्लिश से कमाए 11 करोड़ 70 लाख रुपए, हिंदी से कमाए 7 करोड़ 50 लाख रुपए, तेलुगु से कमाए 1 करोड़ 20 लाख रुपए और दोस्तों तमिल से कमाए 1 करोड़ 10 लाख रुपए। पर दोस्तों बात करें फिल्म के सेकेंड डे के प्रेडिक्शन की, तो जिस तरीके से मूवी का बज़, क्रेज और ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है, फिल्म Deadpool अपने दूसरे दिन 25 करोड़ रुपए का प्रेडिक्शन बता रही है और दोस्तों सैटरडे का कलेक्शन मिला के इस फिल्म का दो दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 46 करोड़ 50 लाख रुपए देखने के लिए मिल रहा है, जो कि दोस्तों काफी अच्छा कलेक्शन है। और दोस्तों अभी तक की रिलीज करी गई फिल्मों से कहीं ज्यादा बढ़ के, क्योंकि दोस्तों कुछ फिल्मों ने तो अपने 15 दिनों में भी इतना कलेक्शन नहीं करा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हमारी तीसरी और आखिरी फिल्म की तरफ। तो दोस्तों हमारी आखिरी फिल्म है Bad Newz और दोस्तों Vicky Kaushal का भी चल रहा है गुड टाइम, क्योंकि आप सभी को पता है कि उनकी फिल्म, उनके लुक, उनके डांसिंग स्टाइल को हर एक व्यक्ति पसंद कर रहा है और दोस्तों बंदा आए दिन ट्रेंडिंग पर चल रहा है। कहना पड़ेगा कहीं ना कहीं बंदे की किस्मत खुल गई कैटरीना कैफ से शादी करने के बाद, क्योंकि दोस्तों उसके बाद से बंदे की फिल्में भी चल रही है और फिल्म के साथ साथ Vicky Kaushal को बड़े बड़े और दोस्तों महंगे प्रोजेक्ट भी मिल रहे हैं। अभी उनकी काफ़ी बड़ी फिल्म आने वाली है जिसके अंदर उनका काफ़ी अहम और बड़ा किरदार है। दोस्तों फिल्म के अंदर आपको Vicky Kaushal, तृप्ति डिमरी और एमी वर्क जैसे बेहतरीन और दमदार कैरेक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है आनंद तिवारी ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है करण जौहर यानी कि धर्मा प्रोडक्शन कंपनी ने। अब दोस्तों मूवी का अब दोस्तों मुझको लग रहा था कि मूवी का जो बजट है वो 30 करोड़, 40 करोड़ या फिर 50 करोड़ होगा, पर दोस्तों जिस हिसाब से मैंने बजट सुना कि मूवी का बजट 80 करोड़ रुपए है, तो दोस्तों मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। पर उसके बावजूद भी Vicky Kaushal का जादू चला और दोस्तों फिल्म अपना बजट रिकवर कर चुकी है और दोस्तों बन चुकी है एक हिट फिल्म। जी हाँ, आपको बता दें कि बैड न्यूज़ मूवी ने अपने पहले दिन akshy Kumar की फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ के 8 करोड़ 30 लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया था। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में 42 करोड़ पिचासी लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। अब दोस्तों ये फिल्म अपने आठवें दिन 2 करोड़ और दोस्तों नौवें दिन 3.5 करोड़ रुपए का प्रेडिक्शन बता रही है, जिसके चलते इस फिल्म का 9 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 48 करोड़ 35 लाख रुपए देखने के लिए मिल रहा है। तो वहीं पर फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 77 करोड़ रुपए देखने के लिए मिल रहा है। अब बात करें फिल्म के विदेशी मार्केट यानी कि ओवरसीज कलेक्शन की, तो फिल्म Bad Newz ने ओवरसीज से कमा लिए 12 करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होता है उननब्बे करोड़ रुपए। और दोस्तों मूवी का बजट है केवल 80 करोड़ रुपए, यानी कि यहां पर दोस्तों बैड न्यूज हो चुकी है एक काफी बड़ी गुड न्यूज और दोस्तों बन चुकी है एक काफी बड़ी हिट फिल्म। वैसे दोस्तों अगर आपने तीनों फिल्मों को देख लिया है तो अगली अपडेट आपको कौन सी फिल्म की चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके और हमारे चैनल Av Box office को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता-पिता का। जय हिंद।